दूसरे T20 के लिए भारत की प्लेइंग 11 फाइनल, इन 11 शेरों के साथ उतरेगा भारत। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। रोहित शर्मा की कप्तानी और राहुल द्रविड़ की देखरेख में भारतीय टीम ने न्यूजीलैंड के खिलाफ 3 मैचों की T20 series में परफेक्ट शुरुआत की थी। जयपुर मुकाबले को जीतने के बाद अब भारतीय टीम की नजरें आज रांची में सीरीज को सील करने पर लगी हैं। हालांकि रांची में टॉस एक बड़ा फैक्टर साबित होगा, क्योंकि वहां ओस गिरेगा और ऐसे में जो टीम टॉस जीतेगी वो बाद में बल्लेबाजी करना पसंद करेगी। इस बात को रोहित शर्मा अच्छी तरह जानते होंगे। ऐसे में प्लेइंग 11 का चयन काफी अहम होने वाला है। वैसे पिछले मैच में कीवी टीम का प्रदर्शन खराब नहीं रहा था और ये टीम पलटवार कर सकती है। रांची में होने वाले दूसरे मैच में भारतीय टीम की प्लेइंग 11 में सिर्फ एक बदलाव देखने को मिल सकता है। पहले मुकाबले में न्यूजीलैंड की पारी के दौरान मिशेल सेंटनर की गेंद पर मोहम्मद सिराज के हाथ में चोट लगी थी और उनका खेलना संदिग्ध लग रहा है। ऐसे में उनकी जगह आवेश खान को प्लेइंग 11 में शामिल किया जा सकता है। दूसरे मैच में एक बार फिर से रोहित शर्मा और केएल राहुल ओपनिंग करेंगे तो वहीं सूर्य कुमार यादव तीसरे नंबर पर जलवा दिखाते नजर आएंगे। सूर्य कुमार ने जयपुर में भी शानदार पारी खेली थी और अर्धशतक लगाया था। इसके बाद बल्लेबाजी के लिए श्रेयस अय्यर, ऋषभ पंत होंगे तो वहीं ऑलराउंडर वेंकटेश अय्यर व अक्षर पटेल निचले क्रम पर शानदार बल्लेबाजी का दम रखते हैं। टीम में बतौर स्पिन आर अश्विन होंगे तो वहीं तेज गेंदबाज के तौर पर भुवनेश्वर कुमार, दीपक चहर और आवेश खान होंगे। वहीं दोस्तों दूसरे T20 के लिए भारत की प्लेइंग 11 देखें तो वह कुछ इस प्रकार है। रोहित शर्मा, केएल राहुल, सूर्य कुमार यादव, श्रेयस अय्यर, ऋषभ पंत, वेंकटेश अय्यर, अक्षर पटेल, आर अश्विन, भुवनेश्वर कुमार, दीपक चहर, आवेश खान प्लेइंग 11 का हिस्सा हो सकते हैं। दोस्तों आप भी इस जानकारी के संबंध में अपनी महत्वपूर्ण राय comment करके comment सेक्शन में जरूर बताएं। ज्यादा जानकारी और Cricket के अन्य तमाम खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।